बोलिंग थी थोड़ी सी साधारण तो कोहली ने किया विराट रूप धारण कैस्टॉल एक्टिव प्रेजेंट्स हैश्टाग आकाश्वानी और इसके साथ वन डे की श्रिंकला भी हुई समाप और समाप नहीं हुई है स्टाइल से समाप किया है कोहली ने जड़ दिया है शतक नमबर 43 वन डिक रिगेट का 43rd सेंचरी I mean क्या खाता है या यह रन मशीन है जो मशीन रूपने का नाम नहीं ले रही He is that kind of a player और इस मैच के दर बाद करें तो बारिश का बड़ा खला लगाता है बार बार एक तो बैसे भी यह मुकाबले मुझे पसंद आते नहीं और शुरुवात में केलने का 1-day cricket को लगा ऐसा है कि कह दिया है Tata bye bye उस पे एक separate आकाश्वानी तो फैर को आ जाएगी लेकिन जिस तरह से बैटिंग की उन्होंने बता दिया कि उनका खिलने का अंदाज है कुछ अलग है और जो अलग करते आया थे entertainment वो entertainment उन्होंने यहाँ अधिस ओर में अगर टार्गे तो दोसो पच्पन रन का हलांकि दोसो पच्पन बनाए नहीं तो वेस्ट इंडीज नहीं वो डग्पाथ लूइसन स्टर्न में किया गया इस्तमाल थोड़ा सा रनों में किया इसाफा वहाँ पर मुझे लगता है वेस्ट इंडीज इसनी विगेट्स खोईगे ना तो फिर आपको जयादा रन्स का फायदा मिलता नहीं है और अगर कहीं मानलीचे उनके चार ही आउट होते पाच ही आउट होते तो हो सकता है वो और जयादा रन भारत को चेज करने पड़ते पर that was not the case और ऐसे मैं आप चाहते हैं कि ओपनी स आज़ेदारी अच्छी हो जाए क्योंकि थोड़ा बड़ा स्कोर हैं साथ से उपर कापने शुरू से एक स्कोर को चेज करना है लेकिन रोहित शर्मा हुए रन आउट वैसे शिकर और रोहित में मिसंडेस्टेंडिंग वैसे कम होती है पर हुई यहाँ पर फैबिन आलन का रोहित शर्मा रन आउट शिकर दवन रन अबॉल 36 भारत थोड़ी परिशानी में बल्लेबाजी के लिए है रिशब पंत और यह नैशनल डिवेट रहती है कि बई यह कैसा खिलेगा खिलाडी एक ही ओर में वैसे दो खिलाडी भारत ने गवाद यह पहले शिकर दवन क्या किया जाए इनके साथ इनके साथ वी डिसकस लेगा वैसे पहले भी कर चुके हैं पर कैस्ट्रोल एक्टेव मैश प्रोटेक्टर गॉन वह है ना खिलाडी हम उसको रन मशीन कहते हैं अब उसको टन मशीन भी कह सकते हो 43rd ODI century फिछले मैश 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 म श्रेयस आयर के साथ एक साजीदारी पन अपनी थी और वहां पर इनोने बताया कि बॉस इगो नहीं है अपने पास बिल्कुल भी क्योंकि एक जब 50 के स्कोर पर पहुंचे श्रेयस आये तो लगा कि शायद वो थोड़ा सा दबाव ले रहे है उपने उपर जोर से मानने का प्रयास करें फिर श्रेयस आयर ने पिटाई करनी शुडू कि और क्या कमाल की बैटिंगी श्रेयस आयर ने तो उन्हें ने का इत्स आल राइट आप हीरो बन जाओ मैं हीरो का भाई बन के ना मज़े से देखता हूं आपको खेलते हुए तो यह एक और इनकी खास बात है कि हंकार बिल्कुल है ही नहीं उस बला को यह जानते नहीं है बिल्कुल परे रखते हैं टीम को क्या चाहिए वो काम करते हैं कहते हैं बही आंत तक अगर मैं नाबाध राइपार रिमेंड अंबीटन फिर टीम को कोई हरा नहीं सकता और वही काम उन्हों ने करके दिखाय तो फिर वेल दन विराट कोली, चैंपियन प्लेयर और चैंपियन ये पारी थी, लेकिन इस मैच के हीरो, मेरे नजर में, कैसला है, ते मैच प्रोटेक्टर कोली, लेकिन जो हीरो थे वो थे श्रेयस आयर, तो कि आयर ने क्या की है बैटिंग, दूसरे मैच में उनने 71 बनाया थे, पहले बैटिंग करते हुए, यहाँ पे जो बैटिंग की, उसे 5 चक्ये मारे या, 5 चक्ये मारे, 3 चौके लगाया और 150 के उपर के स्ट्राइक रेट से रन बनाया है, जहाँ पे विराट ओली, जो इनकी परचाई में लोग खेला करते हैं, लेकिन जब श्रेयर सायर खेले तो उनको उन्होंने परचाई में रखा, तो मेरे विचार में तो अब नमबर 4 पे आप इनको खेला है, इनके लिए काकाशवनी सेपरेट बनती है, जो हम दोबारा करेंगे, क्योंकि करनी पड़ेगी, इस प्रकार की इन्होंने पारिया खेली है, तो अब डिसेंबर में आप वो खेलते नज़र आएंगे, इसके बाद डिसेंबर तक नहीं है, श्रेह साइर, आई होब की चार पे खेलते रहें लगाता, और जहां-जहां मौका मिलें, इनको टी-20 में भी चार पे खिलाओ यार, लिखी, इनके साथ आपको जुड़ना पड़ेगा, इन्होंने अपनी क्लास दिखाई है, जिस तरहां से इन्होंने की बल्ले बाजी, चलो, आप लाइक करो, शेयर करो, कॉमेंट करो, सब्सक्राइब करो, नोटिविकेशन घंटी बजा दीजे, उसकी बजा क्या है, देखिए, एक तो रात के, मैं ये रिकॉर्ड करना हूँ भी यादे को साड़े चार बजे, यानि रात के है, सुपह के, whatever, और आज एक आज वनी एक्स्टा भी आने वाली है, तस डेडिकेटिए टो, क्रिस्टोफर केंडी गेर।